क्या आपके वीडियोस में भी Views नहीं आ रहे हैं? आपने बहुत सारी वीडियोस अपलोड कर ली है, लेकिन थोड़े ही Views आते हैं और सब्सक्राइबर भी कम बढ़ रहे हैं। आपकी चैनल की ग्रोथ बहुत ज़्यादा स्लो हो रही है। तो मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि आपने कुछ गलतियाँ अपने सेटिंग में की है, आपने अपनी सेटिंग को ऑन नहीं किया है और अगर आप ये Settings On करते हैं तो ही आपके वीडियोस में अच्छे से Views आते हैं और Views आएंगे तो सब्सक्राइबर भी बढ़ेंगे और चैनल की ग्रोथ भी होगी। जब हम YouTube पे नए नए होते हैं तो हमें इन चीज़ों के बारे में नहीं पता होता है कि कौन सी सेटिंग ऑन करनी है, हमें किस सेटिंग पे किस चीज़ को रखनी है। तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि आप अपने क्रोम में जा कर के अपने YouTube channel की सेटिंग इस तरीके से करेंगे तो आपके चैनल में Views भी आएंगे और चैनल की ग्रोथ भी होगी। वीडियो को शुरू करते हैं, पर उससे पहले Hello Friends, मैं सुप्रिया सिंह आप सभी का स्वागत करती हूँ A2Z Content में। अगर ये वीडियो आपको पूरी देखने के बाद अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा YouTube related ऐसी बहुत सी वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए फटाफट से हम चलते हैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पे। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हम चले जाएंगे सबसे पहले क्रोम पे। क्रोम पर हमें चले जाना है और अपने चैनल को, अपने YouTube channel को हमें डेस्कटॉप साइट पे ओपन कर लेना है। ओपन करने के लिए आपको studio dot youtube dot com इस पे लॉगिन करना है। आप देख सकते हैं आपका जो चैनल है वो इस तरीके से डेस्कटॉप मोड पे ओपन हो जाएगा आपकी मोबाइल पे। ये जो Settings मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये चीज़ आप YouTube पे या फिर YT Studio में नहीं कर सकते हैं। आप Chrome पे जाकर डेस्कटॉप साइट पे अपने चैनल को लॉगिन करिए, उसके बाद ही आपको ये जो एडवांस सेटिंग मिलती है, ये सारी चीज़ें मिलती हैं। ओके, तो यहाँ पे मैंने ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे सबसे नीचे हम देखेंगे एक सेटिंग बना हुआ है, इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं। ओके, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का पेज आपके सामने आ जाएगा, जनरल चैनल। ठीक है, तो हम चैनल के ऊपर पहले क्लिक कर लेते हैं। दूसरे नंबर पे है चैनल, उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ Settings मिल जाती है जो कि आपको ज़रूर करना चाहिए। इससे आपके चैनल की ग्रोथ अच्छी खासी होती है। ठीक है, तो पहले ही नंबर पे आप देख सकते हैं कंट्री ऑफ रेसिडेंट। ठीक है, जैसे कि मैंने यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर रखा है, तो आपको आप कहाँ पर रहते हैं वो कंट्री सेलेक्ट करना है।
क्योंकि YouTube को ये जो छोटी-छोटी चीज़ें होती है पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जब उसे ये सारी चीज़ें पता होगी, आपकी इन्फॉर्मेशन पता होगी, तभी वो आपकी वीडियो को सही लोगों के सामने रिकमेंड कर पाएगा, सजेस्ट कर पाएगा। ठीक है, तो ये हो गया, हमने यहाँ पे कंट्री ऑलरेडी सेलेक्ट करके रखा है। दूसरा है कीवर्ड्स, आप दूसरे ही नंबर पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा गया है कीवर्ड्स, और इस कीवर्ड्स में आपको 500 लेटर्स लिखने होते हैं। अब कीवर्ड्स में आपको लिखना क्या है, बहुत बारी हमें पता ही नहीं होता है कि हमें क्या लिखना है। जैसे कि आपकी अगर कुकिंग रिलेटेड चैनल है तो आपको कुकिंग रिलेटेड जितने भी हैशटैग्स होते हैं, food, cooking, street food, festival food, cooking video, viral cooking video, quick recipes, easy recipes, इस तरीके से अगर आपका कुकिंग चैनल है तो आपको टैग्स मतलब कीवर्ड्स लगाने हैं। अब यहाँ पे मैंने क्या लगाया है, ये टेक्निकल चैनल है, इस पे मैं यूट्यूब रिलेटेड टिप्स देते रहती हूँ। ठीक है, तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कौन-कौन से कीवर्ड्स लगाए हैं। सबसे पहला चैनल का नाम, प्रोडक्ट रिव्यू, ऑनलाइन शॉपिंग, मेरा नाम है, ब्लॉग है, क्योंकि मैं कभी-कभी वीलॉग भी करती हूँ तो मैंने वो लिखा है। इसके अलावा youtubetips, YouTube knowledge, YouTube update, how to grow YouTube channel, subscriber कैसे बढ़ाते हैं, Views कैसे बढ़ाते हैं, ग्रो चैनल फास्ट, ये सारे टैग्स मैंने, कीवर्ड्स मैंने लगाए हैं इस चैनल के अकॉर्डिंग। आपको अपने चैनल के अकॉर्डिंग कीवर्ड्स लगाने हैं और 500 लेटर्स मतलब 500 लेटर्स आप अपने कीवर्ड्स में लिख सकते हैं। इसके अलावा आपको चैनल का कीवर्ड भी लगाना है, मतलब चैनल भी एक दो बार अच्छे से लिख दीजिए, आपके चैनल के लिए ये ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। अब एक एक कीवर्ड जब आप लिखेंगे तो आपको कॉमा डालना है, ठीक है, कॉमा डालेंगे तो ही ये कीवर्ड्स लगेंगे, नहीं तो फिर नहीं लगेगा। आपको यहाँ पे एक लगा करके दिखा देती हूँ ताकि आप समझ पाएँ। चलिए मैं लिख देती हूँ यहाँ पर यूट्यूब, और यूट्यूब लिखने के बाद जैसे आपका एक कीवर्ड कंप्लीट होता है आपको डालना है कॉमा, ओके, उसके बाद गो। अब यहाँ पे देखिए ये कीवर्ड लग चुका है। अब यहाँ पे 500 लेटर्स से ज़्यादा नहीं लगा सकते हैं, आप देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी 500 लेटर्स लगा रखे हैं, तो यहाँ पे ये रेड कलर में दिखाई देने लग जाएगा और यहाँ पे एरर भी आने लगेगा। तो आपको 500 लेटर्स ही लगाने हैं, उससे ज़्यादा नहीं। और उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको सेव बटन मिल जाएगा, आपको सेव कर देना है। ये हो गया है दो Settings जो कि आपको यहाँ पे जा कर के करना होता है। अब हम चलते हैं एडवांस सेटिंग, दूसरे नंबर पे है एडवांस सेटिंग। आपको एडवांस सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है और अब यहाँ पे देख सकते हैं आप कुछ और भी Settings है।
ये सारी Settings जब आप On करते हैं या फिर आप सही से चूज़ करते हैं तभी यूट्यूब समझ पाता है कि आपकी वीडियोस को किस ऑडियंस के सामने रखना है। यहाँ पे चलिए देख लेते हैं हम, do you want to set your channel as made for kids. यहाँ पे यूट्यूब ने दो Category बना दी है, एक बच्चों के लिए एक बड़ों के लिए। अब बड़ों में भी बहुत सारी Category होती है, ठीक है, मैं आपको वो भी बताऊंगी कि बड़ों में भी आपको Category कैसे चूज़ करनी है कि आपकी वीडियो को किस ऑडियंस के सामने लेके जाना है यूट्यूब को, तो वो सेटिंग भी मैं आपको बताऊंगी। तो पहले तो हम यही देख लेते हैं, आप बड़े लोगों के लिए अगर वीडियोस बना रहे हैं तो आपको टिक करना है no set this channel as not made for kids, I never upload content that's made for kids. ठीक है, अब जैसे कि मैंने अपनी वीडियो जो मैं बनाती हूँ वो मैं बच्चों के लिए नहीं बनाती हूँ, वो मैं बड़ों के लिए बनाती हूँ। तो मैंने ये सेटिंग, दूसरे नंबर की जो सेटिंग है उस पर टिक किया है कि मेरी वीडियो बच्चों को मत दिखाइए और मेरा जो कंटेंट है वो बच्चों के लिए नहीं है। तो इससे क्या होगा, इस पर टिक करके आप रखेंगे तो इससे ये होगा कि यूट्यूब आपकी वीडियोस को बड़े लोगों के सामने ले जाके प्रेजेंट करेगा, अडल्ट लोगों के सामने आपकी वीडियो सजेस्ट होगी, बच्चों में नहीं होगी। यहाँ पे ये टिक करने के बाद आपको सेव के ऊपर बस क्लिक कर देना है। एडवांस सेटिंग में बस आपको यही एक काम करना है। जब आप वीडियो को अपलोड करते हैं तभी भी आपको हर वीडियो अपलोड करते समय कुछ ना कुछ सेटिंग करनी पड़ती है और वो Settings क्या है आज की वीडियो में मैं आपको बता देती हूँ। जब जब आप वीडियो अपलोड करिए तो अपलोड करते समय ही ये सारी Settings आपको करनी होगी। अब यहाँ पे देखिए, मैंने वहाँ पे एडवांस सेटिंग में भी आपको बताई थी कि आपको क्या सेटिंग करनी है, यहाँ पे भी वो चीज़ आ जाती है। अब यहाँ पे आपको ये बार-बार ना चूज़ करना पड़े, इसलिए आपको चैनल की सेटिंग में जाकर ही पहले से ही सेटिंग कर लीजिए ताकि आपको ये चीज़ बार-बार नहीं चूज़ करना पड़े। अब मैंने वहाँ पे सेटिंग कर रखी है इसलिए यहाँ पे ऑलरेडी टिक आ रहा है। अगर आपने वो Settings On नहीं की होगी तो यहाँ पे टिक नहीं आएगा और आपको इस समय टिक करके चूज़ करना होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं no it's not made for kids already selected है। और नीचे चलते हैं हम, अब यहाँ पे क्लिक करेंगे मोर। मोर के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे दो लैंग्वेज चूज़ करने के ऑप्शंस मिलते हैं, कंफ्यूज नहीं होइएगा। एक है वीडियो लैंग्वेज और दूसरा है टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज। पहले यहाँ पे सिर्फ एक ही ऑप्शन रहता था, लेकिन अब नया ऑप्शन आया है और इस नई नई सेटिंग को भी आपको चूज़ करना होता है। वीडियो लैंग्वेज क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी हिंदी चूज़ करके रखा हुआ है कि मैं हिंदी में वीडियो बनाती हूँ। ठीक है, आपको ये चीज़ यहाँ से चूज़ करना है। अगर आप सही लैंग्वेज यहाँ से चूज़ नहीं करेंगे, प्रॉब्लम ये होगी कि यूट्यूब खुद कंफ्यूज रहेगा कि आपकी वीडियोस को कहाँ पर सजेस्ट करना है, कहाँ पर किस ऑडियंस को दिखाना है।
इसलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं लैंग्वेज बहुत सारी है, हिंदी, इंग्लिश, हर लैंग्वेज है, आपको यहाँ से चूज़ करना होगा। तो मैंने हिंदी लैंग्वेज यहाँ पे चूज़ किया हुआ है। दूसरे नंबर पे आता है टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज। अब जो टाइटल मैं लिखती हूँ और जो डिस्क्रिप्शन मैं लिखती हूँ उसे मैं किस लैंग्वेज में लिखती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर भी, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इंग्लिश इंडिया चूज़ किया है। आप जब इसके ऊपर क्लिक करेंगे, मैं आपको क्लिक करके दिखाती हूँ, यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो इतनी सारी लैंग्वेज ओपन हो जाती है। तो जो टाइटल में लिखती हूँ, जो डिस्क्रिप्शन में लिखती हूँ, वो मैं इंग्लिश में लिखती हूँ, उसे हिंदी में नहीं लिखती हूँ। इसलिए मैंने यहाँ पे इंग्लिश इंडिया, इंग्लिश के भी बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप देख सकते हैं English, English Canada, English India, English United Kingdom, English United State, मतलब इंग्लिश में भी इतने सारे ऑप्शंस हैं। तो मैंने यहाँ पे इंग्लिश इंडिया इसके ऊपर चूज़ किया है और आपको भी बिल्कुल ऐसे ही करना है। नेक्स्ट, अब यहाँ पे हम, यहाँ पे आ जाता है रिकॉर्डिंग डेट, आपने वीडियो किस दिन बनाई है वो उतना ज़रूरी नहीं है तो मैंने भी चूज़ नहीं किया है। दूसरा आ जाता है वीडियो लोकेशन, आप वीडियो कहाँ से बनाते हैं, कहाँ पे वीडियो शूट कर रहे हैं। तो मैं यहाँ से चूज़ कर लेती हूँ हैदराबाद तेलंगाना, ठीक है। यहाँ पे हम जैसे ही एच वाई लिखेंगे तो यहाँ पे हैदराबाद में भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। हैदराबाद तेलंगाना इंडिया में है, हैदराबाद पाकिस्तान भी है। तो यहाँ पे सही लोकेशन चूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि यूट्यूब आपकी लोकेशन के हिसाब से आपकी वीडियोस को ऑडियंस के सामने सजेस्ट कर पाए। बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट एक चीज़ यहाँ पे और है, आप देख सकते हैं यहाँ पे शॉर्ट्स रिमिक्सिंग, ठीक है। आपको चूज़ करना है allow video and audio remixing, मतलब दूसरे लोग जो भी आपकी वीडियो मिक्स करके, आपकी वीडियो से मिक्स करके कोई वीडियो बनाना चाहते हैं, आपकी वीडियो का कोई कंटेंट लेके वीडियो बनाना चाहते हैं या फिर आपकी ऑडियो लेना चाहते हैं, तो आपको अलाउ एवरीवन के ऊपर क्लिक करना है। पहले नंबर पे जो है allow video and audio remixing. इससे क्या होगा कि जिसे भी आपकी वीडियो पसंद आएगी आपकी वीडियो से वो वीडियो बनाएगा या फिर ऑडियो पार्ट लेकर के। इससे फ़ायदा ये होगा कि आपकी वीडियो जो है ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस के सामने सजेस्ट होगी, क्योंकि कोई भी अगर आपका कंटेंट या फिर ऑडियो ले रहा है तो आपको वो क्रेडिट ज़रूर देगा और क्रेडिट देने से फ़ायदा ये होगा कि लोगों को आपकी वीडियो के बारे में, आपकी चैनल के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा पता चलेगा। तो आपको इसे allow video and audio remixing के ऊपर ही क्लिक करना है। नेक्स्ट सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है कैटेगरी। आपको कैटेगरी चूज़ करनी है कि आप किस कैटेगरी पे वीडियो बनाते हैं।
आपका टॉपिक क्या रहता है और किस टॉपिक पर आप वीडियो बनाते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं मैंने साइंस टेक्नोलॉजी चूज़ किया हुआ है। Category सही चूज़ करेंगे तो उस Category के हिसाब से यूट्यूब भी सही ऑडियंस के सामने आपकी वीडियो को प्रेजेंट करेगा, सजेस्ट करेगा। अगर आपकी वीडियोस कुकिंग रिलेटेड है या फिर आर्ट एंड क्राफ्ट है, म्यूज़िक है, टीचिंग रिलेटेड है, तो आपको क्या Category चूज़ करना चाहिए, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। और इसमें से कुछ Settings ऐसी है जो कि आपको यूट्यूब और वाई टी स्टूडियो में भी देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन एडवांस और डीप सेटिंग जो होती है वो आपको क्रोम में ही जाकर के करना होगा। और ये सारी सेटिंग जब आप On करेंगे तो आपकी वीडियोस में Views भी अच्छे आएंगे, चैनल की ग्रोथ भी होगी और सब्सक्राइबर भी ज़रूर बढ़ेंगे। सारी Settings हो जाने के बाद यहाँ पे बस सेव का बटन है, सेव के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल और यूज़फुल रही हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।